Hello friends, welcome back to my channel in cooking with Rekha Pahariya. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गाजर के हलवे की इंटरेस्टिंग सी रेसिपी जो कि ऑलमोस्ट सभी को पसंद होती है। यह ठंड की बहुत ही स्पेशल रेसिपी है। तो आइए बिना कोई देर किए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो please please subscribe my channel and press the bell icon. मैंने यहाँ पर दो किलो गाजर ली है। गाजर बिल्कुल लाल कलर की लेना है ताकि हमें किसी तरह का कोई कलर डालने की ज़रूरत ना पड़े। सबसे पहले हमें गाजर के आगे पीछे के पॉइंट इस तरह से नाइफ की हेल्प से काट लेना है। उसके बाद हमें इनके छिलकों को पिलर की या नाइफ की हेल्प से पील कर लेना है। ये देखिए कुछ इस तरह से। इससे कि इसके ऊपर के जो जितने भी रेशेस होंगे वो हमारे हलवे के अंदर नहीं आएंगे। हमें सारी गाजर को इस तरह से पील कर लेना है। ये देखिए मैंने सारी गाजर को पील कर लिया है। अब हम ग्रेटर की हेल्प से इन गाजर को ग्रेट कर लेंगे। अगर आप इस शेप में गाजर को ग्रेट करते हैं तो मोटी साइड के थ्रेड निकलेंगे। अगर आप इस शेप में गाजर को ग्रेट करते हैं तो पतली बारीक साइज़ के इसमें थ्रेड निकलेंगे। आपकी चॉइस है, आप जिसमें चाहे उसे ग्रेट कर सकते हैं। मैं आपको दोनों में ग्रेट करके दिखाती हूँ। सबसे पहले मैं आपको मोटे शेप वाले में ग्रेट करके दिखाती हूँ। इसमें ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। ये देखिए इसके थ्रेड कुछ इस तरह से निकलेंगे, थोड़े मोटे और छोटी साइज़ में, और इसके अंदर हमारे थ्रेड लंबे और बारीक साइज़ में निकलेंगे। इसमें ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं होता है, आप जैसे चाहें वैसे गाजर को ग्रेट कर सकते हैं। ये देखिए इसके थ्रेड थोड़े बारीक और साइज़ में लंबे हैं। मैं इसी ग्रेटर के अंदर गाजर को ग्रेट करूंगी। ये देखिए मैंने सारी गाजर को ग्रेट कर लिया है। मैंने यहाँ पर एक नॉन स्टिक कढ़ाई ली है। सबसे पहले हमें इस कढ़ाई के अंदर दो चम्मच घी डालना है, दो छोटी चम्मच, वो फुल भर के डालना है। ये देखिए हमें गाजर के हलवे में बहुत ज़्यादा घी की नीड नहीं होती है, बहुत ही कम घी में बहुत ही स्वादिष्ट हलवा बनकर तैयार होता है। ये देखिए मैंने इसके अंदर दो टेबलस्पून घी डाल दिया है। अब हम इसे अच्छे से मेल्ट होने देंगे। ये देखिए हमारा घी बहुत ही अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब हम इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा करके ग्रेट की हुई गाजर को डाल देंगे। मैंने इसके अंदर से पानी नहीं निकाला है, गाजर के अंदर से आपको भी नहीं निकालना है।
ये देखिए, मैंने सारी गाजर को कढ़ाई के अंदर डाल दिया है। अब हम मीडियम फ्लेम पर इसे पकाएंगे। आहिस्ता आहिस्ता करके हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है, क्योंकि हमारी पूरी कढ़ाई फुल हो चुकी है। ये देखिए, मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे लगभग 10 मिनट के लिए खुला पकाएंगे। उसके बाद हम इसका लिड लगाकर इसे 10 मिनट और पकाएंगे।
ये देखिए, इसे 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम कढ़ाई का लिड हटाएंगे और इसे एक बार और अच्छे से हिलाएंगे। ये देखिए, हमारे गाजर के अंदर से पानी भी रिलीज़ होने लगा है, क्योंकि हमने इसका ढक्कन लगा दिया था। और ढक्कन नहीं भी लगाते फिर भी 10 से 15 मिनट बाद ऑटोमेटिक गाजर का पानी रिलीज़ होने लगता है। अब हम इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेना है एक बार फिर से। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे ये दूध। यहाँ पर मैंने 2 किलो गाजर के लिए 1 लीटर दूध लिया है। ये full cream दूध है, ये पैकेट वाला दूध है। इसको मैंने हल्का सा गर्म कर लिया था दूध को। उसके बाद मैं इसे इस गाजर के अंदर डाल रही हूँ। दूध डालने के बाद हमें इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेना है दूध के साथ। ये देखिए, हमारी कढ़ाई ओवरफ्लो हो गई है। अब मुझे कढ़ाई चेंज करनी होगी। गाजर को दूध के साथ उबलने के लिए कोई स्पेस नहीं बचा है, इसलिए मैं यहाँ पर कढ़ाई चेंज कर रही हूँ।
ये देखिए, मैंने कढ़ाई चेंज कर ली है। आप स्टार्टिंग से ही बड़ी कढ़ाई लें, मेरी तरह ये गलती ना करें। दूध के साथ गाजर को उबलने के लिए स्पेस होना चाहिए कढ़ाई में। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर लगभग 20 से 25 मिनट के लिए इसे पकने देंगे। अभी हम इसका ढक्कन लगाकर इसे 20 से 25 मिनट पकाएंगे। देखिए, मैंने इसका ढक्कन लगा दिया है। देखिए, 25 मिनट हो चुके हैं। अब हम हमारे हलवे को चेक कर लेते हैं। मैंने इसे बीच में एक दो बार चेक किया था। अब वापस हम इसका ढक्कन लगाकर लगभग 10 से 15 मिनट के लिए और पकाएंगे, जब तक कि इसका दूध थोड़ा सा और सूख नहीं जाता। ये देखिए, इसे 10 से 15 मिनट और हो चुके हैं। हमारा दूध पहले से काफ़ी कम हो चुका है, हमारा हलवा पहले से गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसे एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, मैंने इन सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे शुगर। 2 किलो गाजर के लिए मैंने यहाँ पर ली है 300 ग्राम शुगर। 250 से 300 ग्राम के बीच ही आपको शुगर डालना है। अगर आप मीठा खाना चाह, मीठा पसंद करते हैं या फिर मीठा खाना चाहते हैं तो आप इसमें 300 ग्राम शुगर ऐड करें, अदरवाइज़ 300 ग्राम से थोड़ा कम ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हम इसके बाद एक ऐसा इंग्रेडिएंट डालने वाले हैं जो कि ऑलरेडी मीठा होता है।
वो सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। अब हम शुगर के साथ इसको अच्छे से हिला लेंगे और 10 से 15 मिनट के लिए वापस इसे मीडियम फ्लेम पर या थोड़ा सा फ्लेम बढ़ा भी सकते हैं, हाई फ्लेम पर इसे पकने देंगे, क्योंकि शुगर भी काफ़ी पानी रिलीज़ कर देती है। ये देखिए हमारा हलवा पहले से वापस लिक्विड हो गया है। ये देखिए वापस इसे 15 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसके अंदर ऐड कर रहे हैं ये दो टेबल स्पून घी। हमने स्टार्टिंग में दो टेबल स्पून घी डाला था और दो टेबल स्पून घी हमको इस स्टेज पर ऐड करना है। शुगर डालने के बाद जब हमारा पानी वापस लगभग टूट जाता है या सूख जाता है, तब घी डालने के बाद हम इन सबको वापस अच्छे से मिक्स करेंगे और लगभग 10 मिनट के लिए और पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। ये देखिए घी डालने के बाद इसे पकते हुए लगभग 10 मिनट और हो चुके हैं। यह पहले से काफ़ी ड्राई हो चुका है। इस स्टेज पर हम इसके अंदर डालने वाले हैं बहुत ही सीक्रेट इंग्रेडिएंट, वो है Milk powder. मैंने यहाँ पर दो किलो गाजर के लिए 100 ग्राम Milk powder लिया है। अगर आप एक किलो के gajar ka halwa बनाते हैं तो आपको यहाँ पर लगभग 50 ग्राम Milk powder लेना है। यहाँ पर Milk powder मावे का काम करेगा। अगर आप गाजर के हलवे के अंदर Milk powder नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और Milk powder की जगह आप 50 से 100 ग्राम मावा डाल सकते हैं इसके अंदर, वो भी इसी स्टेज पर जिस स्टेज पर हमने यहाँ पर Milk powder ऐड किया था। अब हम इन सबको बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लेंगे। Milk powder यहाँ मावे का ही काम करता है। अगर आप किसे नहीं बताएंगे कि आपने इसके अंदर मावे की जगह Milk powder डाला है तो वो एकाएक जज नहीं कर पाएगा कि आपने ये हलवा किससे बनाया है। आपको इसे देखकर ही पता चल रहा होगा कि हमारा हलवा जो है वो कितना अच्छा बना है, मतलब बन रहा है। ये दिखने में सेम वैसा ही लग रहा है जैसे कि हमने मावा डाला हो। ये खाने में भी बिल्कुल हमारे paramparik गाजर के हलवे की तरह ही लगेगा। आप देख सकते हैं हमारे gajar ka halwa काफ़ी दानेदार लग रहा है, जैसा मावे वाला लगता है। अब हम इसे मीडियम फ्लेम पर लगभग 10 मिनट के लिए और पकने देंगे। मैं आपको हलवा एक बार बिल्कुल पास से भी दिखा देती हूँ। अब मैं इसके अंदर ऐड करूँगी ये लगभग दो से तीन टेबल स्पून सूखा नारियल का बुरादा। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे लगभग ये तीन से चार इलायची का पाउडर। साथ ही हम इसके अंदर ऐड कर देंगे ये Dry fruits. मैंने यहाँ पर काजू, बादाम, पिस्ता, किशमिश सारे तरह के Dry fruits लिए हैं। Dry fruits आपकी चॉइस के अकॉर्डिंग आप इसमें डाल सकते हैं। आप चाहें तो सिर्फ काजू और बादाम इसके अंदर डाल सकते हैं।
मैंने यहाँ पर सारे तरह के ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये देखिए हमारे गर्मा गर्म gajar ka halwa खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। ये कितना यम्मी लग रहा है। इसे देखकर कोई जज नहीं कर सकता कि आपने मावे से बनाया है या Milk powder से, ये उतना ही डिलीशियस यम्मी है। आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ प्लीज़ फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। मैंने मेरी अदर रेसिपीज़ की लिंक मेरे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दी है, आप वहां जाकर चेक कर सकते हैं। और आप मेरी इस रेसिपी को इस New Year ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। Please please don't forget to like, comment, share and subscribe and press the bell icon. बहुत जल्द मिलती हूँ आपसे अगली रेसिपी के साथ। Thank you.